लोगों के पास तो ये अच्छी बात है एक CM का इस तरीके से लोगों के साथ जुडाओ करना बहुत बढ़िया लगया जी हमने बहुत बढ़िया लगया ये जो समझे हैं थी सब लिख करके न दे दी हैं और CM सामने बोला है उन पर आमल होगा जो भी अब कोटा सिकर और दिल्ली जाने की जरूरत नहीं क्योंकि भीवानी के विद्धानगर में गुरुजी कलासिस दे रहा है सर्वत्म शिक्षा फोस्टल वैसलिटी के साथ श्कार दोस्तों मैं हूँ अपका दोस्तों मिनोस शर्मार फिलहाल बापुड़ा गाउं में मौजूद हूँ जनसवाद जो यात्रा चल रही है हर्याना मुख्यमंतरी फिलहाल भीवानी डिस्टिक में लोगों से बात कर रहे हैं जनसवाद यानि की पब्लिक डायलोग कर मैं फिलाल सामने देखे किस तरीके से मुख्यमंतरी की गाड़ी जा रही है और बहुत सारे लोग फिलाल इससे डायलोग डिलिवरी के दोरान आये थे और इन भुजूर्गों को दिखा दू मैंने आप शोड़ देखे होंगे यह पगड़ी बांद बांद के किस तरीके से आपर हैं पहुंचे हैं पहले तो मैं वकिल साब से ही बात कर लेता हूं यह जो जन्त समवाद जो यातरा चल लिए मुख्यमंतरी शाब भिवानी डिस्टिक में आये हैं आम जन्ता का कितना भला होगा क्या लाइकता है मंत से बहुत सारी बाते कर रहे था देखोई यह बात जन्ता के सामने आने का निरने लिया कि कहीं कहीं कमी सरकारी करमचारी अधिकारियों में या कहीं मंतरियों में किसी बात को लेके पबली की काम नहीं हो पा रहे हैं उनको डारेट अपने आचे ले रहे हैं और ओने के मन से ही पबली के बीच में जा रहे हैं तो उमीद है कि स अजन्डा तो होता ही है यह आप इसको चुनाओ का जन्डा मान लें अगर चुनाओ का यह अजन्डा है तो पुब्लिक के सामने आके कि मुख्यमंतरी उनकी बाते सुन रहा है तो यह पुब्लिक के लिए भी अच्छी बात है पुब्लिक के साथ मेटिंग मुख्यमंतरी शाब के और भीवानी के बापुड़ा गाओं में आज मुख्यमंतरी शाब को आपने और श्राम की मूर्ति के नेचे यहाँ पर लोगों के कठा किया उनको बुलाया क्या लगता है जन्समस्या शोलुशन होगा अज मुख्यमंतरी शी का जिस परकार से दो दिन से जन्समवाद कारिकर्म भीवानी अचेतर के अंदर चल रहा है और हमें पूरी आसाइनी पूरा विश्वास है मानने मुख्यमंतरी जी से क्योंकि हमने पिछे भी जो यह के लिए बापपुड़ा की नी तुसा मलके की जितनी भी मांगे हमने अपनी तरफ से दी है वो सब मांगे उन्होंने पूर्ण करने का पहले भी काम किया है और अब जितनी मांगे मेरे गाउं से जितनी भी जाएंगी उन्हों मांगों को मानने मुख्यमंतरी जी बहुत जल्द पूरा करने का काम करेंगी लोग काफी शामिल होये था और बापुड़ा में कई कारेकरम थे रविंद्र पापुड़ा 2019 में भी चर्चाओं में थे रत्यातरा मुख्यमंतरी शाब ले करके निकले थे तब भी लोग नवज चटोलने के लिए फिर दुपार रस निकले इतने सारे लोग शामिल कर लिए दिमाग में आप वही चल रहा है कि 2024 में तो कम से कम विश्वास करेगी बिजेपी और टिकेट मिल जाएगी यह आप जो यह भीड़ा ही है इन लोगों की समस्सें लोगों तक मुख्यमंतरी शाब तक पहुंचाएंगे उसका benefit मिलेगा मुख्यमंतरी शाब की नजर में आए उसका कोई ना कोई लक्से जरूर रहता है रविंदर का लक्से अकेले चुनाव लड़ना नहीं है मेरा लक्से मेरे तुसाम हलके के जितने भी साथी है जितने भी गाउं लगते हैं साथ में मेरा गाउं उन सब के जितने भी जो परमुकाम है जितने मेरे लाइक है जितने म mermaid कुई करता रही बाद चुनाओ की तो पार्टी जिसको भी पहले चुनाओ के अंदर जिसको उतारा उसका हमने मन लगा करके साथ दिया और आने वाड़े समय में में हम भारती जंता पार्टी का कंडिडेट चाहे कोई भी हो कमल का फूर लेकर के जो आएगा उसके लिए हम तन मंधन से उसके साथ रहेंगे क्या कोगे बाउजी गाउं में आज आए हैं स्पेसली सीम साब समस्याइं रखी हैं आलांकि समय नहीं था इतना कि लोगों की एक एक की बात चुने तो परची में नोट करवा करके लेके गए हैं इनका समाधान हो जाएगा दो जड़ चोबिस तक लगाउं की जो समस्याइं सब लिख करके न देदी हैं और सीम साब न बोले हैं उन पर आमल होएगा जो भी वह अप्लिकेशन दी हैं सब आमल होएगा और काम होएगा क्या कहोगे इतनी शाल होगे आपको वोड़ डालते हुए शीम के साथ बेटकर काफी नजदीक बेठे थे अभी कुछ बजुर्ग बेठे हैं पकड़ी पहने बेठे यहां पर कितने नजदीक से सीम के साथ अपनी बाते रखना कितना अच्छा लग रहा है और क्या फील होता है कि सीम आपके नजदीक है या सिरफ राजनीती हो रही है हमारे पूरा विश्वास है जी सीम साब हमारी सुनाई करेंगे और गा विश्वास है और विविव फोने लग रहा है पांत साल पंसाथ साल से भहत बड़ी आकाम होने लग रहा है चली विविकास मुह ओंधनाम से हो हो न बद्र से सब्सक्राइब एक खास डिमांड थी मानने मुख्यमंत्री जी से क्योंकि जो घगल ड्रेन भीवानी से होते हुए जो आगे गई है वो बापुडा में होते हुए बापुडा से सुई के रास्ते से साग्मन होते हुए अलगपुरा की तरफ निकले हैं तो आज कुछ साथी क् फिर ट्रेन से काफिशन है तो उस नात्ते से कुछ सती कि चसान भाई थे वह आज कुछ हुई के भी कुछ सती आए थे साग्मन से भी मेरे साथी और tell स्टेडियम की मांग की है क्योंकि आज से जब मानने मुख्यमंत्री जी उड़्डा उस्टे मुख्यमंत्री थे उस समय मेरे गाउं ने साड़े दस एकड़ जमीन साई सेंटर के लिए दी और उन्होंने मुख्यमंत्री की गोस्रावी की थे लेकिन उसके अंदर ना तो आज तक हमारा साई सेंटर बन पाया ना उसके कारण से हमारा कोई स्टेडियम बन पाया एक बात और आप से पूछूँँगा सीम साब आये त में भार्फ लोग एक ओब तक एक नहीं हो गया है हुए रियना मुख्यमंत्री जी इतनी लोक प्रिये हैं कि हर कोई चाहता ह ह कि हमारे चेतर के अंदर उनका कारीकर्म हो अब बड़ा गाव है 10,000 बोट है 25,000 के आबादी है तो एक नेचरूली बात पिर उन्होंने श्यों उपर से जो कारिकरम जैसे एक जो सहीद परिवार से उनके मिलने का कारिकरम एक अलग ही था क्योंकि उसके अंदर कोई जनता नहीं थी दूसरा सेनिकों के साथ वारतालाब थी पूरों सेनिकों के साथ तो उनके साथ भी वारतालाब का कारिकरम उपर से यह आए था नहीं जो कारिकरम सेनिकों के साथ वारता की है जो सहीद परिवार के साथ मिलना था दो कारिकरम तो वह पर क्या है कि जो नई द्रमसाला बनाई गई है उस द्रमसाला के उद्गाटन के लिए या आज मुख्यमंतर जी का चाय और खाने का प्रोग्राम बुजूर्ग बड़े सुंदर से लग रहे था पगडियां पहना करके बिठा रखा था उनके आथों से आप में गुलाब बें पहने का काम किया और रही बात पगड़ी की तो गाओं की लोगों की शान है इता अपने देश के अंदर ग्रामिनी चेतर के अंदर हर आदमी पगड़ी पहनने का एक उसका अधिकार भी है और वह अपने आप में पगड़ी पहन करके गुरवानमीत महसूस करता है तो आज ह हमने एक नया चलंग किया कि मुख्य मंत्री जी और मंत्रियों को तो सब पगड़ी पहनाते हैं आज हमने बुजर्गों को भी पगड़ी पहना करके इस प्रंपरा को आगे बढ़ाने का काम किया कि जो जो बुजर्ग आज यहां पर जो सबसे बुजर्ग यहां पर वेक्ती पीशली हमनों को प्रगडिया सब को पहाने करते हैं चली में फिलाल दुहिंद्र बापोड़ा और इनकी टीम और यहां पर ग्रामबासी जो मौजूद थें से बात कर रहे था यह यहां पर फिलाल आप देख रहे हैं जिस तरीके से चार पाई वोगेरा और जो सीम साब में जरू लिख दें इस वीडियो को शेयर कर दें तब तक के लिए धन्यवाद राम राम चाहिए